बेसिक में आना है और इसके बाद से ये आपका प्रॉपर्टीज़ है जिसमें आपके पास कितने सीट्स ओपन हैं प्रेजेंट टाइम में। मेरे साथ पास प्रेजेंट में एक सीट ओपन है तो यहाँ पे भी आपको एक सीट दिखा रहा है। और ये हमारी प्रॉपर्टीज़ विंडो है, जो भी हम कोडिंग करेंगे वो उसका जो भी फॉर्मेटिंग की जाएगी वो यहाँ से की जाएगी। अभी यूज़र फॉर्म इंसर्ट करना है तो यूज़र फॉर्म इंसर्ट करने की तीन विधियाँ हैं। या तो आप यहाँ डायरेक्ट क्लिक करेंगे तो यूज़र फॉर्म आ जाएगा, या फिर आप यहाँ एरो पे क्लिक करके यूज़र फॉर्म इंसर्ट कर सकते हैं, या फिर इंसर्ट में जाके आप यूज़र फॉर्म इंसर्ट कर सकते हैं। तो मैंने एक यूज़र फॉर्म इंसर्ट कर लिया, मैं इसकी साइज़ को इंक्रीज़ करना है तो यहाँ से इंक्रीज़ कर सकते हैं। सो फर्स्ट आप देखेंगे यहाँ पे लिखा है यूज़र फॉर्म वन, क्योंकि ये मेरा पहला यूज़र फॉर्म है। और अगर मैं इसका कलर की बात करूँ, कलर चेंज करने की, तो आप यहाँ पे बैक कलर देखेंगे, आप इसकी सहायता से आप इसकी कलर को चेंज कर सकते हैं। यहाँ से आप इसकी बैकग्राउंड जो भी कलर आपको रखना है वो रख सकते हैं। मैं यहाँ पे ये कलर रखता हूँ। और इसका फोर कलर मतलब टेक्स्ट कलर होता है कि इस पे जो टेक्स्ट का कलर होता है वो आप क्या रखना चाहते हैं। मैं इसका टेक्स्ट का कलर वाइट रखना चाहता हूँ। सो ये हो गया। सेकंड हमारा ये यूज़र फॉर्म वन लिखा है कि मैं इसको रन करूँगा तो आप देखेंगे यहाँ पे यूज़र फॉर्म वन ही दिखेगा। एफ फाइव से रन किया जाता है, सॉरी ये बताना भूल गए थे। तो यूज़र फॉर्म वन ही दिख रहा है। अगर आपको इसको चेंज करना है तो आपको कुछ नहीं करना, इसका कैप्शन जो होता है उसको चेंज कर देना। यहाँ पे मैं लिख दूंगा लॉगिन पेज, तो देखिए इसका कैप्शन चेंज हो गया है। अब हम इसका जो कोडिंग करने के लिए जो यूज़फुल होता है वो आप यहाँ से टूल बॉक्स ले सकते हैं। इसकी मदद से हम कोडिंग करेंगे, इसकी मदद से हम आपको कोडिंग करना सिखाएंगे। ये हमारा लेबल है, लेबल का यूज़ हम नाम करते हैं, जो भी नाम देना होगा टेक्स्ट का। यहाँ पे इसका फॉन्ट देखेंगे, आपको अगर इसका फॉन्ट चेंज करना है तो फॉन्ट में जाइए, जाना है, फॉन्ट में जाना है और इसका जो बोल्ड देना बोल्ड, इसका जो साइज़ बड़ा इंक्रीज करना वो इंक्रीज कर सकते हैं आप यहाँ से। इसका जो टेक्स्ट कलर है उसका फोर कलर से हम इसका जो टेक्स्ट का कलर होता है वो चेंज करते हैं। तो वाइट में रख लेता हूँ। सेकंड हमारा है <clears throat> जिसमें हम कोड टाइप करेंगे या फिर कुछ भी लिखेंगे उसके लिए हम टेक्स्ट बॉक्स का यूज़ करते हैं। जो टेक्स्ट बॉक्स हमारा ए बी नाम से यहाँ पे शो करेगा। सो मैंने टेक्स्ट बॉक्स को भी ले लिया है, इसका साइज इंक्रीज कर लिया हूँ, मैं इसको सेट कर ले रहा हूँ मिडल में। अब मैं इन दोनों को सिलेक्ट करूँगा, या तो आप कंट्रोल सी से कॉपी, कंट्रोल we से पेस्ट कर सकते हैं, या फिर आप इन दोनों को सिलेक्ट करके इसके बॉर्डर पे जाके कंट्रोल की प्लेस प्रेस करेंगे और जैसे कि माउस का लेफ़्ट बटन क्लिक करेंगे तो ये प्लस का आइकन बन जाएगा। आपको सबसे पहले इसको ड्रैग कर लेना है, फिर आपको कीबोर्ड माउस का सॉरी माउस का आपको लेफ़्ट बटन को छोड़ देना है, फिर कीबोर्ड से कंट्रोल की छोड़ देना है, तो ये हो जाएगा।
अगर आपको सॉरी ये इसका जो फॉन्ट साइज़ इसका भी तुमने टेन कर लिया, इसका भी हम टेन कर लेते तो इन दोनों को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे फॉन्ट पे आएँगे और यहाँ से इसका जो साइज़ होगा वो टेन कर लेंगे। नाम चेंज करने के लिए दो तरीके हैं, या तो इस पर क्लिक करें, या तो कैप्शन चेंज कर दें, या फिर इस पर एक बार और क्लिक कर दें। दो, मैं यहाँ पे यूज़र नेम यूज़र नेम और इसको मैं कर देता हूँ पासवर्ड। तो ये मेरा यूज़र नेम पासवर्ड हो गया। मैं इसको कॉपी करूँगा फ़िलहाल मैं कंट्रोल के साथ, और इसमें मैं अपने कोई भी एक लोगो यानी मैं कोई भी थीम का कह सकते हैं आप अपने कंपनी का या फिर या फिर जो भी आप देना चाहते हैं वो उसको आप दे सकते हैं। यहाँ पे मैं इसका फॉन्ट साइज छब्बीस कर लेता हूँ, ओके करता हूँ। और इसका जो कलर चेंज करने के लिए हम ये फोर कलर का यूज़ करेंगे और इसमें आके इसका हम कलर ऑरेंज में रख लेते हैं कुछ इस टाइप का। मुझे फॉन्ट साइज़ थोड़ा और इंक्रीज़ करना है, सो छत्तीस ये परफेक्ट है। फिर मैं इसका कॉपी एक और कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं इसका नाम वर्ल्ड World Zone रख लेता हूँ। इसका भी फॉन्ट साइज़ मैं इंक्रीज़ कर दूँगा। सो आप अपने अनुसार इसका डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। मैं इसका सो ये मेरा हो गया। अब यहाँ पे एक कमांड बटन ऐड करेंगे जो हमारे जिसमें हम कोडिंग करेंगे, जिसके अनुसार ये ओपन होगा और क्लोज होगा। सो वो कमांड बटन ये है, इसको हम इंसर्ट करेंगे और इसका हम नाम लॉगिन, इसके फॉन्ट का साइज़ हम यहाँ से चेंज कर देंगे। यहाँ पे इसका बारह रखता हूँ और इसका बोल्ड और इसका जो कलर है वे इसका बैक कलर है, बैक कलर यहाँ से आपको मिल जाएगा। बैक कलर में इसका ग्रीन और जो टेक्स्ट का कलर होता है वो वाइट कर देता हूँ, तो कुछ इस तरह हो जाएगा। फिर मैं इसका कॉपी कर लूँगा। कॉपी करने के बाद मैं इसको सेट करके सॉरी कॉपी और इस पर मैं एग्जिट और इसका जो बैक कलर है वो मैं रेड। सो ये मेरा यूज़र फॉर्म रेडी हो गया। आप अपने अनुसार इसको फिर से सेट कर सकते हैं।
एफ फाइव प्रेस करके इसका व्यू देख लेते हैं। कुछ इस प्रकार से इसका व्यू है। सो फर्स्ट कोडिंग हम इसमें एग्जिट का करते हैं, अनलोड मी। इसका मतलब ये है कि मुझे बंद कर दो, यानी मुझे क्लोज करो। अगर मैं इसको रन करूं और इस पर क्लिक करूं एग्जिट पे, तो ये यूज़र जो लॉगिन पेज है हमारा ये क्लोज हो जाएगा। सो ये तो वर्क कर, कर दिया, ये अपना काम कर रहा है। अब लॉगिन पे आते हैं। लॉगिन पे आने के बाद हम सबसे पहले इफ़ कमांड का यूज़ करेंगे, इफ़ कमांड का यूज़ करेंगे, इफ़। और इफ़ से पहले आप ये देख लेंगे कि ये कौन सा बॉक्स है। इसका नाम जानने के लिए हम यहाँ पर नेम में देखेंगे टेक्स्ट बॉक्स वन और टेक्स्ट बॉक्स टू, यानी इन दो में, दोनों में ही कोडिंग करना है। टेक्स्ट बॉक्स वन में यूज़र नेम रहेगा और टेक्स्ट बॉक्स टू में हमारा if me dot text box one dot value जो है वो बराबर है ई डी के, और एंड का मतलब और होता है me dot text box two dot जो वैल्यू है वो बराबर है एक दो तीन के, देन तब क्या हो, मुझे एक मैसेज बॉक्स मिले और मैसेज बॉक्स में क्या लिखा हो, वेलकम, वेलकम लिखा हो। और जो हमने ये इफ़ खोला है इसको हम बंद कर देंगे, एंड इफ़. इतना करने के बाद से एफ फाइव प्रेस करेंगे तो ये रन कर देगा। अब जैसे इस सेल में हम ए डी लिखेंगे और इसमें वन टू थ्री लिखेंगे और लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो ये मुझे एक मैसेज दे देगा वेलकम. ठीक है, यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करेंगे तो आपको दिखेगा एक्सेल, microsoft excel का जो लोगो है, इसको हटाना है तो आप क्या करेंगे, पहले इसको ओके कर देते हैं और एग्जिट। इसको हटाने के लिए इसी कोड में हम कामा देंगे और वी वी इंफॉर्मेशन I N लिखेंगे तो वी वी आई एन लिखेंगे तो इंफॉर्मेशन का आ जाएगा। टैप करके आगे बढ़ जाएंगे, फिर कॉमा लगाएंगे और डबल कोट में हम लिख देंगे सक्सेस, सक्सेस लिख देंगे और इंटर कर देंगे। तो वो तो हो गया। और दूसरा ये कि हम इसमें ए डी एक दो तीन और ये ओके करते हैं तो ये तो सही हो गया, सक्सेस का तो आ ही रहा, वेलकम तो हो ही गया। ये हमारा खाली हो जाना चाहिए। जैसे ओके करूँ तो ये हमारा खाली हो जाए। इसके लिए हम क्या करेंगे, इसी के नीचे me dot text box one equal to blank, blank के लिए डबल कोट, ये हम हमेशा यूज़ करते हैं। Me dot text box two equal to blank, ये दो कोड हो गया, हो गया। हम रन करते हैं ए डी और एक दो तीन, जैसे इंटर करेंगे वेलकम, और यहाँ हम जैसे ओके करेंगे तो देखिए खाली हो गया।
सो, ये था हमारा आज का सेक्शन। पार्ट टू में हम बताएंगे आपको कि अगर ये सेल खाली होते हैं, ये सेल खाली होते तो जो मैसेज एरर आता वो कैसे हम करते हैं, अगर ये मैच नहीं करता है तो क्या मैसेज आना चाहिए। सो तब तक के लिए बाय बाय।